मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. मुंब्रा शहर में ईद के मौके पर कई जगह पर मेला लगाया गया है। इसी तरह से अलमास में भी मेला लगाया गया है, जहां पर आज मनपा की टीम कार्रवाई करने पहुंची थी। मेले में लगे खाने पीने के जो स्टॉल है उन पर कार्रवाई कर टेबल वगैरह मनपा ने गाड़ी में रख लिया, जिसके बाद मेले के आयोजक भी वहां पर पहुंच गए और कार्रवाई रुकवा दी गई और मनपा कर्मियों से कार्रवाई करने की जो है वजह पूछने लगे कि आखिर क्यों कार्रवाई की जा रही है। तो मनपा कर्मियों ने बताया कि उन्हें ऊपर से जो आदेश मिला है उसी हिसाब से वो कार्रवाई कर रहे हैं। जिसके बाद मेले के जिम्मेदार ये लोग किसी मनपा अधिकारी से मिलने के लिए चले गए और मनपा कर्मचारी वहां पर बैठकर इंतजार करने लगे। कार्रवाई रोक दी गई थी थोड़ी देर तक, लेकिन थोड़ी देर बाद एक फ़ोन कॉल आया और सभी ये मनपा अधिकारी वहां से गाड़ी लेकर चले गए। मगर कार्रवाई के बारे में मनपा अधिकारी सागर सालुंके ने हमें बताया फ़ोन पर कि बिना परमिशन के ये मेला लगाया गया था, इसलिए यहाँ पर कार्रवाई की गई। अब सवाल उठता है कि अगर बिना परमिशन के ये मेला लगाया गया है तो आधा अधूरा कार्रवाई कर क्यों छोड़ दिया गया? जब मनपा अधिकारी खुद बता रहे हैं कि मेले का परमिशन नहीं है तो फिर ये कार्रवाई क्यों रोक दी गई? इसी तरह से मुंब्रा शहर में और भी कई जगहों पर मेले लगे हुए हैं और जब से ये मेले लगे हुए तभी से मुंब्रा शहर में एक चर्चा का विषय बना हुआ है कि क्या जो मेले लगे हुए हैं इनकी परमिशन मनपा की तरफ से, पुलिस प्रशासन के तरफ से दी गई है या फिर ये सभी मेले बिना परमिशन के लगे हैं, ऐसा लोग सवाल उठा रहे हैं। क्योंकि कोई भी ऐसा कार्यक्रम होता है तो वो 10 बजे, साढ़े दस बजे रात के बाद जो है बंद करा दिया जाता है। लेकिन जिस तरह से ईद में जो मेले लगे हुए हैं ये रात करीब और 12 बजे से ज़्यादा समय तक भी ये मेले जो है चल रहे हैं धड़ल्ले से, लेकिन इन्हें बंद नहीं करवाया जा रहा है।